नमस्कार, हिमाचल बुलेटिन में आपका स्वागत है। पेश है आज के समाचार। मुख्यमंत्री श्री जयराम ठाकुर ने आज चलो चंबा अभियान के अंतर्गत आयोजित दी हिमालयन घोरल नौवीं राष्ट्रीय ड्रैगन बोट रेस प्रतियोगिता के समापन अवसर पर प्रसिद्ध जल क्रीड़ा स्थल तलेरू में आयोजित कार्यक्रम को संबोधित करते हुए कहा कि चंबा जिला में पर्यटन परिदृश्य को नए आयाम देने में यह अभियान महत्वपूर्ण भूमिका निभाएगा। चलो चंबा अभियान प्रतियोगिता में 19 राज्यों से लगभग 800 प्रतिभागियों ने हिस्सा लिया। इस अभियान की श्रृंखला में आयोजित की जाने वाली विभिन्न गतिविधियों के आयोजन के लिए प्रदेश सरकार द्वारा हर संभव सहायता का आश्वासन देते हुए मुख्यमंत्री ने कहा कि सीमित संसाधनों के बावजूद जिला प्रशासन और स्थानीय लोगों की सक्रिय भागीदारी से प्रतियोगिता का सफल आयोजन निसंदेह जिला में आर्थिक स्वावलंबन की दिशा में एक महत्वपूर्ण पहल है। मुख्यमंत्री ने कहा,
चंबा को हिमाचल भले चाहे ये हमारा ऐसा जिला है जो जिसको केंद्र सरकार भी विशेष अधिमान दे रही है आगे बढ़ाने के लिए, एस्पिरेशनल डिस्ट्रिक्ट के नाते इस जिले में भी पर्यटन की दृष्टि से इसका एक्सपोजर हो। बहुत सारे सुंदर स्थान हमारे इस चंबा जिला के अंतर्गत हैं जहां अभी तक पर्यटक पहुंचा नहीं है। तो पर्यटन की दृष्टि से जो चलो चंबा अभियान मुझे लगता है कि बहुत बड़ा एक माध्यम होगा इस चंबा जिला के विभिन्न स्थानों को पर्यटन की दृष्टि से आगे बढ़ाने के लिए। और उसमें मैं देख भी रहा हूं कि निश्चित रूप से इस अभियान के अंतर्गत हम धीरे धीरे उस दिशा में आगे बढ़ने में सफल हो रहे हैं जहां हम इस जहां हमको पहुंचना है, जहां हमको जाना है। और चंबा जिला के अंतर्गत मैं देख रहा हूं एक नहीं बहुत सारी बहुत सारे स्थान ऐसे हैं जहां पर्यटन की बहुत सारी संभावनाएं हैं, लेकिन संभावनाएं होने के बावजूद भी जहां हमको भी बहुत करना काम करना बाकी है। चाहे हम अब चलो चंबा अभियान के अंतर्गत पैराग्लाइडिंग की बात करने चाहे बात कर रहे हैं, चाहे रिवर राफ्टिंग की बात कर रहे हैं, बोटिंग की बात कर रहे हैं, ट्रैकिंग की बात कर रहे हैं, मोटर बाइक और साइकिल रैली की बात कर रहे हैं। चंबा के हमारी जो यहाँ की पारंपरिक कला है शिल्प की, चाहे चंबा का खान पान है, होम स्टे है, इन सारी चीजों को लगता है मुझे चलो चंबा अभियान के अंतर्गत जो है आगे बढ़ाने का एक अवसर जो दिया गया है, उसमें निश्चित रूप से हम आगे बेहतर ढंग से काम करने की स्थिति में होंगे।
जिला की समृद्ध कला एवं लोक संस्कृति का जिक्र करते हुए श्री जयराम ठाकुर ने कहा कि यहाँ का प्राकृतिक सौंदर्य, हस्तकला, मूर्तिकला, शिल्पकला, प्रसत्र कला और प्रसिद्ध उत्पादों को पर्यटन से जोड़कर इनसे जुड़े कलाकारों, शिल्पकारों की आर्थिकी को भी मजबूती मिलेगी। उन्होंने यह भी कहा कि चंबा रुमाल आज अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर अपनी पहचान बनाने में सफल रहा है, जो प्रदेशवासियों के लिए गर्व की बात है। मुख्यमंत्री ने डलहौजी क्षेत्र के लोगों की चीर लंबित मांग को पूरा करते हुए डलहौजी में राजकीय महाविद्यालय खोलने की घोषणा की। उन्होंने राजकीय वरिष्ठ माध्यमिक पाठशाला टिकरू में विज्ञान संकाय की कक्षाएं शुरू करने, राजकीय उच्च विद्यालय गरंगड़ को वरिष्ठ माध्यमिक बनाने, राजकीय प्राथमिक पाठशाला जटोता और छाणा को स्तरोन्नत कर माध्यमिक पाठशाला, राजकीय माध्यमिक पाठशाला लढेर व जतराहण को उच्च विद्यालय में स्तरोन्नत करने की घोषणा की। श्री जयराम ठाकुर ने करवाल में प्राथमिक स्वास्थ्य केंद्र खोलने की घोषणा करते हुए प्राथमिक स्वास्थ्य केंद्र सुंडला को विभिन्न विभागीय औपचारिकताओं के निरीक्षण पश्चात सामुदायिक स्वास्थ्य केंद्र में स्तरोन्नत करने का आश्वासन दिया। मुख्यमंत्री ने लचोड़ी में राजकीय बहुतकनीकी संस्थान खोलने के प्रस्ताव को लेकर भी संबंधित विभाग को आवश्यक कार्रवाई के निर्देश दिए। मुख्यमंत्री ने लोक निर्माण विभाग को नड्डल जुतरान संपर्क मार्ग और दो अन्य सड़क मार्गों को सभी औपचारिकताएं पूर्ण होने की अवस्था में जल्द निर्माण कार्य शुरू करने के निर्देश भी दिए। डलहौजी विधानसभा क्षेत्र के तहत विकास कार्यों का जिक्र करते हुए मुख्यमंत्री ने कहा कि इस विधानसभा में विभिन्न विकासात्मक कार्यों के तहत की गई 24 घोषणाओं में से 19 परियोजनाओं का कार्य पूरा किया जा चुका है और शेष पाँच परियोजनाओं का कार्य प्रगति पर है। डलहौजी विधानसभा क्षेत्र में पूर्व सरकार के कार्यकाल की तुलना में पिछले चार वर्षों के दौरान तीन गुना से ज्यादा कार्य वर्तमान सरकार के कार्यकाल में किए गए हैं। इस अवधि में चौदह बड़े गांवों को सड़क सुविधा प्रदान करने के साथ चार बड़े पुलों का भी निर्माण किया गया है। श्री जयराम ठाकुर ने कहा कि गृहिणी सुविधा योजना के तहत तीन लाख पच्चीस हजार गैस चूल्हे का वितरण किया गया है, जबकि हिमकेयर योजना के माध्यम से दो लाख लोगों को मुफ्त इलाज की भी सुविधा प्रदान की गई है। उन्होंने कहा कि गरीब परिवारों की महिलाओं को शगुन योजना से लाभान्वित किया जा रहा है। मुख्यमंत्री ने इस दौरान लगभग 103 करोड़ रुपए की लागत वाले 10 विकासात्मक परियोजनाओं के उद्घाटन और चार परियोजनाओं की आधारशिला रखी। मुख्यमंत्री ने इस दौरान चलो चंबा अभियान के थीम सॉन्ग और द ट्रेवलर ट्रेल्स पत्रिका के विशेषांक का विमोचन किया। उन्होंने प्रतियोगिता के विजेता प्रतिभागियों को मेडल और ट्रॉफी प्रदान किए।
मुख्यमंत्री श्री जयराम ठाकुर ने गुरु नानक जयंती के अवसर पर प्रदेशवासियों, विशेषकर सिख समुदाय के लोगों को बधाई दी है। मुख्यमंत्री श्री जयराम ठाकुर ने बधाई संदेश में कहा है कि गुरु नानक देव जी ने प्रेम, शांति तथा सांप्रदायिक सद्भाव का संदेश दिया है। उन्होंने कहा कि गुरु नानक देव जी ने विश्व बंधुत्व पर बल दिया और उनकी शिक्षाएँ मौजूदा परिस्थितियों में और भी प्रासंगिक है। स्वास्थ्य एवं परिवार कल्याण विभाग द्वारा दोपहर दो बजे जारी बुलेटिन के अनुसार प्रदेश में कोरोना संक्रमण की जाँच के लिए आज आठ सौ उनचास लोगों के सैंपल लिए गए, जिनमें से बावन लोगों की रिपोर्ट नेगेटिव पाई गई है, जबकि सात सौ छियानवे लोगों की रिपोर्ट आना बाकी है। अभी तक सैंतीस लाख तिरानवे हजार नौ सौ अड़तालीस लोगों की जाँच की जा चुकी है, जिनमें से पैंतीस लाख छियासठ हजार नौ सौ पचानवे सैंपल की जाँच नेगेटिव पाई गई है। प्रदेश में कुल दो लाख छब्बीस हजार एक सौ बीस लोगों में कोरोना वायरस के संक्रमण की पुष्टि हुई है, जिनमें से दो लाख इक्कीस हजार दो सौ इकतीस लोग इस बीमारी से ठीक हो चुके हैं और एक हजार पैंसठ व्यक्ति उपचाराधीन हैं। Himachal Bulletin देखने के लिए सब्सक्राइब करें YouTube channel IPR Himachal, follow करें Twitter at D P R H P, like करें Facebook page information and public relations department Himachal Pradesh. Visit करें website W W W dot Himachal P R dot G O V dot in. इस अंक में इतना ही, कल फिर होगी मुलाकात। दीजिए इजाजत, नमस्कार।